ये देखिए, ये रहा gungura साग का पेड़। तो मम्मी ने बाड़ी में गए थे, पूरा पेड़ काट के ले आए। ये जो पत्ता है इसको बनाएंगे आज करी। तो ये जो छोटा छोटा बीज देख रहे हो, ये जो बीज है इसका भी बनाएंगे करी। तो चलिए तो इसको लेके चलते हैं और बनाते हैं आज का करी, gungura साग का curry. Hey guys, good morning, welcome back to my new blog. फिलहाल अभी हो रहा है सुबह को 11:10 हो रहा है। तो मम्मी ने गया था बाड़ी के अंदर, तो लेके आया है gungura साग लेके आया है। तो आज बनाएंगे gungura साग की, ये देखिए, तो इसका चटनी बनेगा, इसका एक करी बनाएंगे। तो चलिए gungura साग का करी आज बनाते हैं, तो देखते हैं वो कैसा टेस्ट है। तो बहुत दिन के बाद ये आई है, देखिए छोटा छोटा gungura भी आई है, इसमें दिखाते हैं आप लोगों को। तो ये जो साग है खाने को एकदम बहुत टेस्ट है, एकदम खट्टा खट्टा लगता है। तो दिखाएंगे आप लोगों को। देखिए ये जो छोटा छोटा आई है, ये देखिए, ये देखिए, ये बिल्कुल जो छोटा छोटा आई है ना, ये इसे बोलते हैं gungura, और इसे उड़िया में बोलते हैं takavendi. तो ये खट्टा खट्टा लगता है। देखिए मैं खा के दिखाता हूँ आप लोगों को। टेस्ट भी बहुत बढ़िया लगता है। वो करी बनाने के बाद ये बहुत टेस्ट बढ़िया लगता है। तो आज इसका करी बनेगा, ये पत्ता का करी बनाएंगे। तो चलिए अब निकालते हैं पत्ता। ये देखिए यहाँ पर मम्मी बैठ के तो gungura साग का तोड़ रही है पत्ता।
କଳା।
ये देखिए, तो gungura साग इसका बनाएंगे आज करी। और ये वाला जो आई है, ये देखिए, इससे बनाएंगे खट्टा। ये देखिए,
ତାର ଖଟକୁ ଦେଖିବ।
ये देखिए गुग्गो, ए गुग्गो, गुग्गू भी बैठ के पत्ता तोड़ रही है। ये देखिए उसका हाथ को भी थोड़ा देखिए। गुग्गो, गुग्गू बेटा, गुग्गो, हेलो बाबा।
ଛିଙ୍କୁଛି। ଏଇ ଏଇ।
हाँ, ये देखिए, तो मम्मी काट रहा है gungura पत्ता, तो काट के इसका चटनी बनाएंगे, एकदम मस्त चटनी बनता है। आज बनाएंगे gungura साग का रेसिपी, तो इसलिए इसे पहले धो लेते हैं अच्छी तरह से।
ଏନେ।
ये देखिए, इसे अब करते हैं ग्राइंडर। तो ग्राइंडर करने के बाद इसे चटनी बनाएंगे ग्राइंडिंग करके। तो दिखाते हैं आप लोगों को कैसा चटनी बनेगा। तो चलिए ग्राइंडिंग करते हैं। इसे अब डाल देते हैं मिक्सी में, एकदम बढ़िया बनेगा। तो आप लोग घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। तो मिक्सी में हमने डाल दिया है, तो अब करते हैं ग्राइंडर। इसके साथ में थोड़ा सा चीनी डाल देंगे। ये देखिए हमारा चटनी बन चुकी है। बस इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में, ये वाला प्लेट में निकाल लेते हैं, फिर दिखाते हैं आप लोगों को। देखिए फाइनली फिलहाल gungura recipe तो बन चुकी है। बस अब बनाते हैं gungura का जो ये जो बीज होता है ना, ये देखिए ये वाला जो बीज, इसे बनाएंगे खट्टा। तो देखते हैं कैसे बनता है, और भाभी बनाएगा खट्टा इसको। देखो इसे बनाएंगे खट्टा। तो इसे हम बोलते हैं takavendi, उड़िया में बोलते हैं takavendi, तो हिंदी में बोलते हैं gungura. तो
ପାଣି ଦିଅ। ଧୁଆ।
ये देखिए हमारा gungura का करी बन चुकी है। देखिए इसका भाभी ने खट्टा बनाया, इसे हम उड़िया में बोलते हैं takavendi. तो हमारा takavendi का तरकारी बन चुकी है। ये देखिए तो हमारा gungura का करी बन चुका है। तो इसे भाभी ने बनाया खट्टा। तो दोपहर में खाएंगे खट्टा का साथ gungura का चटनी, पत्ता का चटनी। तो चलिए खाते हैं और दिखाते हैं आप लोगों को कैसा टेस्ट है। तो आप लोग भी घर में ज़रूर ट्राई करना। ये चीज़ आप लोगों का उधर मिले कि नहीं, मिलता है कि नहीं पता नहीं, अगर मिलता है तो ज़रूर इसे ट्राई करके खाना, तो मस्त टेस्ट आता है। तो चलिए खाते हैं लंच में तो दिखाते हैं आप लोगों को। हमारा चटनी बन चुकी है और ये भी करी, एकदम छोटा छोटा बीज, सफ़ेद वाला बीज इसका अंदर है। ये खाने में बहुत टेस्ट लगता है। ये देखिए ये रहा gungura का चटनी, ये रहा gungura का करी। तो खाते हैं, अभी खाना स्टार्ट करते हैं। तो मुझे तो बहुत पसंद है वो चटनी के साथ भात खाने में। बढ़िया बनी है चटनी, तो एकदम मस्त बनी है। फाइनली टाइम हो रहा है रात को 9:30। बस करते हैं डिनर। डिनर में खाएंगे रोटी और खीर। तो साथ में एडिटिंग स्टार्ट करते हैं और आज का ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना। अगर चैनल पे नए हो प्लीज सब्सक्राइब करके जाना और अपना माँ बाप का हमेशा ख्याल रखना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Thanks for watching and bye.